Good morning all the students. How are you? I hope that you each and every student must be fit and fine. Dear student, आज हम लोग जैसा कि अभी हम लोगों का Simple Past चल रहा है, यानी पास्ट इंडिफिनिट चल, टेंस चल रहा है, और पास्ट इंडिफिनिट के कंटिन्यूएशन में ही आज मैं बात करूंगा। उससे पहले मैं एक बात बता दे रहा हूं बच्चे, जैसा कि हम लोग सारे जान रहे हैं कि Oxford Union English is the name of this very channel and Inqalabi series we are going on. और आज का वीडियो जो है बच्चे, ये फोर्टी फर्स्ट यानी फोर्टी फर्स्ट मतलब इकतालीसवां वीडियो है, और इसका इंट्रोडक्शन, Simple Past का इंट्रोडक्शन मैं बता चुका हूँ कि इसमें, यानी चालीसवां वीडियो में बता चुका हूँ, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ रह गया था। अभी इंटरोगेटिव नेगेटिव में, यानी पास्ट इंडिफिनिट का इंटरोगेटिव और negative, W H interrogative, W H negative में आने से पहले मैं एक क्लास और सोचा कि अब बेहतरीन तरीके से मैं बता दूँ इसमें, क्योंकि पिछले वाले वीडियो में भी, भी मैं डिटेल से बता चुका हूँ और कुछ बातें रह गई थी, मैं आज इसको करता हूँ, फिर बयालीसवां वीडियो में फिर इसका नेगेटिव और इंटरोगेटिव होगा। तो आज today the video is very very important dear student, you must keep one thing, that is what I am going to just tell you. This is very very important. अभी तक कोई भी टीचर या फिर कोई सी भी ग्रामर में क्लियर कट इस बातों को नहीं है। आज मैं एक बात को बताने जा रहा हूँ जो कि बहुत ही बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप हमेशा दिलो दिमाग में रखना इन चीज़ों को, और कभी भी तुमको दुश्वारी नहीं होगी। और आप जब अंग्रेजी में बात करोगे किसी से तो एक स्कॉलर की तरह आप अंग्रेजी में बात कर पाओ। मैं इन चीज़ों को, इन चीज़ों की से रिलेटेड जिनको जितनी परेशानियां होती है, ये परेशानी आपको ना हो, तो मैं इन चीज़ों को आज क्लियर कट कंसेप्ट कर देता हूँ, आप ध्यान से सुनना। जैसा कि बच्चे देखो, कुछ बात का पहले दे चुका हूँ और इसको मैं समझाता हूँ पहले। जैसा कि हम लोग फर्स्ट यानी चालीसवां क्लास में हमने देखा था कि पास्ट इंडिफिनिट जो है, जिसका पहचान में बता दिया था कि या ये ये या था या थे ये थी या ता था ते थे ती थी, और इसका फॉर्मूला बताया था subject plus V two plus object plus rest. लेकिन एक चीज़ यहाँ पर रह गया था बच्चे कि अक्सर लोग ये नहीं समझ पाते हैं कि मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट है क्या। तो मैंने कहा था कि सिंपल स्ट्रक्चर तो ये होगा कि सब्जेक्ट होगा, वी टू और ऑब्जेक्ट और रेस्ट, लेकिन कभी-कभी हिंदी वाक्य में क्या होगा कि मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट आ जाएगा, और अगर मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट आ जाएगा तो थोड़ा सा चेंजिंग होगा इसका स्ट्रक्चर में। जैसे यहाँ पर देखो सब्जेक्ट वी टू है, सब्जेक्ट वी टू यहाँ पर भी है, लेकिन इसके बाद ऑब्जेक्ट है, लेकिन यहाँ पर मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट है, उसके बाद ऑब्जेक्ट है, उसके बाद रेस्ट है। तो अब कहने का गर्ज ये हुआ कि सेंटेंस में अगर मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट आ जाए तो पहले मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट को देंगे तब ऑब्जेक्ट को देंगे, उसके बाद फिर रेस्ट अगर है सेंटेंस में रेस्ट दे करके सेंटेंस को एंड करेंगे। तो अब मैं एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, इससे पहले कि हालांकि मैं डिटेल में बता चुका हूँ कि मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट क्या होता है, इसीलिए सारे बच्चों से, सारे स्टूडेंट से जहाँ तक ये वीडियो पहुँच रहा है, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि किस जैसे अभी क्या चल रहा है Simple Past, तो इस कंटिन्यूएशन में आगे जितना टेंस चलेगा आप उसको कायदे से अगर समझना चाहते हो तो आपको पिछले सारे वीडियो को कायदे से देखना होगा, और सारे वीडियो को अगर तुम देख लिए कायदे से जितना अभी तक अपलोडेड है, तुमको अंग्रेजी में कभी भी कोई किसी तरह की दुश्वारी नहीं होंगी। तो if you just want to develop good quality related to English language and literature in yourself, then dear student, you will have to watch all the previous videos in order to make, in order to gaining, in order to get perfection in yourself. So You each and every student must keep on watching all the previous videos as well as you each and every student personal request from my side for all of you that keep on subscribing the channel and then after just start sharing the channel to a large number of students so that they could get benefit. So as well just after subscribing press the bell icon so that each and every latest notification, each and every latest uh, good quality video may reach to you. That is why dear student keep on subscribing, then after pressing the bell icon, okay, then after start just sharing the videos to a large number of students. Now dear student, let us come to the point. क्या होता है मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट? हालांकि मैं बता चुका हूँ, फिर से एक बार मैं इसको रिकैप कर रहा हूँ, आप ध्यान से समझो। जैसे यहाँ पर देखो बच्चे कि वह मुझे परेशान करना चाहता था रास्ते में। सबसे पहले तो ये तुम डिसाइड करो कि क्या ये सेंटेंस जो हिंदी का है ये पास्ट इंडिफिनिट है या नहीं। तो बिल्कुल है, चाहता था। देखो टेंस किसको कहते हैं? वर्ब के मुख्तलिफ शक्लों को टेंस कहते हैं। अब देखो वर्ब की शक्ल यहाँ पर क्या है कि ता था, ता था, चाहता था, ता था। तो हमने बताया है कि ता था, ते थे, ती थी रहेगा तो वो पास्ट इंडिफिनिट में माना जाएगा। तो अब यहाँ पर देखो इस सेंटेंस को कि वह मुझे परेशान करना चाहता था रास्ते में। तो इसमें कौन सब्जेक्ट है, कौन वर्ब है, कौन ऑब्जेक्ट है, कौन रेस्ट है, ये पता आपको होना चाहिए। और अगर ये पता नहीं है तो आप सबसे पहले पिछले वाले वीडियो को देखिए, तब फिर मतलब कि in order to have good command, in order to have good mastery over this very language dear student, each and every essential things I have described, so you must watch first those very videos. तो अब यहाँ पर देखो कि वह मुझे परेशान करना चाहता था, इसमें कौन, तो वह मुझे परेशान करना चाहता था। तो अब मैंने बताया था जब वाक्य में दो वर्ब आ जाए, जैसे कि परेशान करना और चाहना, दो वर्ब है, और बताए थे कि जब दो वर्ब सेंटेंस में इस्तेमाल होने के बाद भी जिस वर्ब के आखिर में ना रह जाएगा तो वो मॉडिफाइड कहलाएगा। यानी इसमें चाहता था ये वर्ब है और परेशान करना ये मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट है, और रास्ते में ये रेस्ट है और मुझे ये ऑब्जेक्ट है, वह सब्जेक्ट है। तो अब देखो बच्चे, जब इतना तुम चुनने में इतना जितना चीज़ है यहाँ पर, अगर तुम इसको डिटेक्ट करने में, इसको चूज करने में तुम अगर सक्षम हो तो अब फिर ट्रांसलेशन तुमसे आसानी से बनेगा। तो अब जब हम चुन लिए कि ये सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट, मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट, ये वर्ब, ये रेस्ट, तो फार्मूला अप्लाई करो कि सबसे पहले सब्जेक्ट। इस वाक्य में सबसे पहले सब्जेक्ट कौन है जी? वह मुझे परेशान करना चाहता था रास्ते में, यानी कोई बॉयज़ की बात कर रहे हैं, कोई बॉय है उसका बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर वह, तो वह का अंग्रेजी क्या होता है जी? ही। अब उसके बाद क्या है जी? वर्ब दो। तो वर्ब इस वाक्य में क्या है जी? चाहना। और चाहना का अंग्रेजी क्या होता है? वांट। तो वांट का we to क्या होगा? वांटेड। तो पता चला कि ये सब्जेक्ट खत्म हो गया और जाकर के वर्ब खत्म हो गया। और उसके बाद हम लोग क्या देते थे? वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट, लेकिन यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं देंगे। क्यों? कि यहाँ पर क्या है कि इस वाक्य में मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट है। देखो यहाँ पर मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट, परेशान करना, तो मतलब क्या है, अगर मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट आ जाए तो ऑब्जेक्ट से पहले हम मॉडिफाइड को रखें। तो मॉडिफाइड क्या है जी? परेशान करना। और परेशान करना का अंग्रेजी क्या होता है? डिस्टर्ब। और हमने बताया था कि जो मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट हो तो जो मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट कौन है? डिस्टर्ब, लेकिन उससे पहले क्या लगाएंगे? टू का इस्तेमाल करेंगे, नहीं तो सेंटेंस गलत हो जाएगा। यानी मॉडिफाइड का मतलब मेन वर्ब जो होता है उससे पहले टू का इस्तेमाल करेंगे।
तो परेशान करना, परेशान करना का डिस्टर्ब, तो उससे पहले मैंने क्या बोला कि टू का इस्तेमाल करना है, तो टू दो और उसके बाद डिस्टर्ब लिख दो, टू डिस्टर्ब। तो ये very very important dear student, try to understand because there is no any grammar book और translation book where this thing has been described up to now written in Bihar और इंडिया। तो सो ये खत्म हो गया। तो अब उसके बाद क्या है जी, मॉडिफाइड के बाद ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट इस वाक्य में कौन है, मुझे, और मुझे का अंग्रेजी क्या होता है जी, मी, तो दे दिए, बात खत्म। तो ये भी खत्म हो गया। आप देखो तो सब्जेक्ट भी खत्म, ऑब्जेक्ट भी खत्म, मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट भी खत्म, और जा करके वर्ब भी खत्म। आप इस वाक्य में बचा क्या है जी, रेस्ट बचा। और देखेंगे कि रेस्ट इसमें कौन है, रास्ते में। और रास्ते में ये शब्द रेस्ट क्यों है, इन बातों को मैं पहले बता चुका हूँ, इसीलिए मैं यहाँ री नहीं करूँगा। तो रास्ते में और रास्ते में का अंग्रेजी बताए थे मैं पहले भी वाले वीडियो में बता चुका हूँ, on the way, on the way, on the way, on the way, बस हो गया फुल स्टॉप। तो इस तरीके से क्या हो गया बच्चे, वो मुझे परेशान करना चाहता था रास्ते में, he wanted to disturb me on the way, he wanted to disturb me on the way. Now see the next sentence कि कल वह मेरे खिलाफ भाषण करना चाहता था, अर्थात भाषण देना चाहता था। इस वाक्य में सबसे पहले देखो सब्जेक्ट कौन है जी, वह, और उसके बाद क्या है कि चाहता था भाषण करना। तो सबसे पहले ये देखो वह चाहता था, तो सबसे पहले दो यहाँ पे सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब, और चाहना या उसमें वर्ब है तो चाहना का अंग्रेजी वांटेड, तो ही वांटेड, और ये बच्चा खत्म हो गया और जाकर के ये खत्म हो गया। अब बचा क्या जी, भाषण करना। अब करना या भाषण करना या भाषण देना, तो यहाँ मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट कौन है, देना। और हम बताए थे कि भाषण के सेंस में देना का अंग्रेजी क्या होगा, डिलीवर। तो और चूंकि ये मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट है और इसीलिए इससे पहले क्या लगेगा, टू लगेगा, तो क्या हो जाएगा, टू डिलीवर, टू डिलीवर। भाषण देने के सेंस में गिव स्पीच नहीं बोलना, टू डिलीवर। तो पता चला ये खत्म हो गया, तो यानी मॉडिफाइड खत्म हो गया। उसके बाद ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट कौन है जी, भाषण, और भाषण का अंग्रेजी क्या होता है, स्पीच। तो स्पीच या स्पीचेज कुछ भी दे दो, स्पीचेज, तो ये बच्चा खत्म हो गया। अब यहाँ पर देखो जी, अब क्या बचा, दो रेस्ट बचा है, एक कल और एक मेरे खिलाफ। तो मेरे खिलाफ सबसे पहले देखो मेरे खिलाफ, तो ये भी रेस्ट है, और मेरे खिलाफ का अंग्रेजी क्या होगा, अगेंस्ट मी। क्या होगा जी, मेरे खिलाफ का against, A G A I N S T, against me. तो पता चला कि ये वाला रेस्ट भी खत्म हो गया। अब बचा कौन जी, एक रेस्ट बचा, एक रेस्ट कौन बचा इसमें, कल। और कल यानी पास्ट, यानी गुजरा हुआ कल की बात कर रहे हैं, तो गुजरा हुआ कल का बात का अंग्रेजी क्या है, यस्टरडे। तो बस क्या हो गया बच्चे कि कल वह मेरे खिलाफ भाषण करना चाहता था या भाषण देना चाहता था, कल वह मेरे खिलाफ भाषण देना चाहता था, तो he wanted to deliver speeches या a speech against me yesterday. इस तरीके से बच्चे ये मॉडिफाइड को दरअसल हमको समझाना था। अब मैं उम्मीद करता हूँ कि you must have understood this, this thing well whatever I have described right now. So dear student, तो you must pay special attention कि which sentence of Hindi just possessing whether modified object or not. If not possessing modified object, then you must apply this very formula, and if the sentence possessing, possessing modified object, then you must apply this very formula. And you must keep in your brain that if there comes modified object, that means what, it is also object, it is also a verb. That means what type of verb? तो finite verb and non finite verb. तो it will be suppose to actually non finite verb. और non finite verb that means what कि before that very verb to would be placed, ठीक है ना। ओके, तो मैं जब फिर वर्ब चैप्टर पढ़ाऊंगा तो वहाँ फाइनाइट नॉन फाइनाइट में डिटेल में बताऊंगा, लेकिन अपनी सहूलत के लिए सिर्फ इतना जानना कि मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट क्या होता है, और जो भी होता है मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट दरअसल वो वर्ब है, उससे पहले टू का इस्तेमाल होता है। इस तरीके से ये समझ गए बच्चे। तो अब ये सारी चीज़ें नीचे, और यहाँ पर एन बी दे करके लिखा हूँ मैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। हमको लगता है शायद अभी आप लाइफ में पहली मरतबा ये चीज़ अभी जानने जा रहे हैं, अभी जो यहाँ पर जिन बातों को मैं बताया हूँ। तो पहले मैं इनको समझा दे रहा हूँ। तो ये सेंटेंस ये दोनों हो गया। तीसरा वाक्य है, अब तुम लोग बनाओ फटाफट कि दो वर्ष पह-, दो वर्ष पहले मेरी मुलाकात आ-, आपसे हुई थी पटना में। दो वर्ष पहले आपसे मेरी मुलाकात हुई थी पटना में। तो अब यहाँ पर देखो गौर से बच्चे कि दो वर्ष पहले आपसे मेरी मुलाकात हुई थी पटना में, सबसे पहले तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, बिल्कुल है। तो अब यहाँ पर देखो कि मेरी मुलाकात आपसे हुई थी, तो गौर से देखना बच्चे, यहाँ पर ऐसा नहीं कि my meeting will take, my meeting had take, taken place with you, ऐसा कभी नहीं करेंगे। यहाँ पर अपना दिमाग अप्लाई करना है कि मेरी मुलाकात आपसे हुई थी, अर्थात ये हुआ कि मैं आपसे मुलाकात हुई थी मतलब मिला था, यहाँ तक ये वर्ब है, मुलाकात हुई थी मतलब मिला था। तो यहाँ पर मेरी मतलब ये मेरी माई नहीं दे देंगे, मेरी मुलाकात आपसे हुई थी का मतलब हुआ कि मैं आपसे मिला था, तो मैं मिला था आपसे, तो पहले इसका लिखो मैं मिला था आपसे, तो I met you. तो पता चला कि ये ख़त्म और ये ख़त्म, ये ख़त्म, और उसके बाद आपसे यू, तो ये ख़त्म। मेरी मुलाकात आपसे हुई थी मतलब I met you, बस यहाँ तक हो गया। अब देखो भाई क्या लिखा हुआ है कि दो वर्ष पहले, ये तो रेस्ट है, और उसके बाद ऑब्जेक्ट के बाद यहाँ पर रेस्ट को तो टू इयर्स अगो, ये रेस्ट है, तो I met you two years ago. अब उसके बाद बचा क्या जी, ये रेस्ट खत्म हो गया, ये रेस्ट था। अब उसके बाद यहाँ देखो पटना में, ये भी रेस्ट है, तो इसीलिए रेस्ट को रेस्ट के स्थान में रखेंगे इन पटना। तो इस तरीके से दो वर्ष पहले आपसे मेरी मुलाकात हुई थी, तो अंग्रेजी क्या होगा जी, I met you two years ago in Patna, I met you two years ago in Patna, ठीक है। तीन साल पहले मेरी मुलाकात आपसे कलकत्ता में हुई थी, तो क्या बोलेंगे, I met you three years ago in Kolkata. तो इस तरीके से ये वाला वाक्य हो गया। अगला वाला वाक्य देखो जी, तुम्हारे पंचायत के बेईमान मुखिया मुझे डराना चाहता था। अब देखो इसमें भी देखो यहाँ चाहता था और डराना, मॉडिफाइड आ गया, यानी एक वर्ब आ गया एक मॉडिफाइड आ गया, मतलब हुआ कि ये वाला फार्मूला अप्लाई होगा ना कि ये वाला फार्मूला अप्लाई होगा। तो अब यहाँ पर देखो बच्चे कि तुम्हारे पंचायत के बेईमान मुखिया और मुझे पर मुझे डराना चाहता था। तो सबसे पहले देखो इसमें सब्जेक्ट कौन है, तो तुम्हारे पंचायत के बेईमान मुखिया, यहाँ तक पूरे का पूरे सब्जेक्ट है, तुम्हारे पंचायत, पंचायत के बेईमान मुखिया, यहाँ तक पूरा सब्जेक्ट है। इस तरीके से क्या होगा, तुम्हारे पंचायत के बेईमान मुखिया का अंग्रेजी क्या होगा, the dishonest mukhiya of your panchayat. तो यहाँ से यहाँ तक पूरा का पूरा बच्चा क्या है, ये सब्जेक्ट है। Dear student apply your brain.
वेरी कॉशसली और मेटिकुलसली। तो अब यहाँ पर देखो तुम्हारे पंचायत के बेईमान मुखिया, ये सब्जेक्ट है, ये खत्म हो गया। और उसके बाद क्या देंगे जी, यहाँ देखो डराना चाहना, तो यानी डराना और चाहना, यानी चाहता था और डराना, तो एक वर्ब है एक मॉडिफाइड है, तो वर्ब कौन है इसमें, चाहता था, चाहता था मतलब वांटेड, तो यहाँ तक आ गए, यानी we to तक आ गए। उसके बाद क्या है इस वाक्य में मॉडिफाइड भी आ गया है डराना, तो अब यहाँ पर डराना का अंग्रेजी क्या लिखेंगे, फ्राइटेन, फ्राइटेन। तो द मुखिया of your panchayat wanted, verb खत्म, टू फ्राइटेन यानी मॉडिफाइड खत्म, तो पता चला कि ये वर्ब और ये मॉडिफाइड दोनों खत्म हो गया। अब इस वाक्य में बचा क्या जी, मुझे, मुझे ऑब्जेक्ट है तो इसीलिए मी यहाँ दे दिए, हो गया। मतलब हुआ the dishonest mukhiya of your panchayat wanted to frighten me, ठीक है ना। तो ये सेंटेंस हो गया। अब अगला वाला सेंटेंस को देखो, यहाँ पर हम लोगों ने आपकी इज्जत की थी, की थी, तो सबसे पहले ये देखो कि पास्ट इंडेफिनिट है ना, है या नहीं है, बिल्कुल है कि हम लोगों ने आपकी इज्जत की थी। तो अब यहाँ पर देखो जी, इज्जत की थी ये वर्ब है, हम लोगों ने और आपकी ये ऑब्जेक्ट है, तो इसमें क्या है, सिर्फ सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट है, मतलब ये वाला फॉर्मूला अप्लाई होगा। तो हम लोगों ने, तो हम लोगों का अंग्रेजी क्या होगा जी, वी, और इज्जत की थी, इज्जत करना का रेस्पेक्ट, और रेस्पेक्ट का we to respected, तो we respected यहाँ तक आ गया। उसके बाद आपकी मतलब आपको, तो यहाँ पर यू हो गया, बस हो गया, we respected you, हम लोगों ने आपकी इज्जत की थी। तो इस तरीके से ये वाक्य हो गया। अब अगला वाला वाक्य देखो बच्चे, छह नंबर का, कल पूर्णिया के डीएम से इस संदर्भ में मेरी बात हुई थी। मतलब क्या हुआ जी इस वाक्य में कि कल, कल तो रेस्ट है, इसको छोड़ो, पूर्णिया के डीएम से इस संदर्भ में मेरी बात हुई थी, यानी मतलब हुआ बच्चे मैंने बात की थी, मैंने बात की थी, तो I talked, और किससे, तो पूर्णिया के डीएम से, to the DM of Purnia, यहाँ तक खत्म हो गया। अब वहां पर लिखा हुआ क्या है कि इस संदर्भ में, ये रेस्ट है, इस संदर्भ में मैं आ गया है, तो रिगार्डिंग it. अब उसके बाद एक रेस्ट और है कि कल, तो यस्टरडे, तो इसीलिए क्या हो जाएगा, मैंने कल पूर्णिया के डीएम से, सबसे पहले मैंने बात की थी पूर्णिया के डीएम से, तो I talked यानी we to आ गया, सब्जेक्ट के बाद we to, तो उसके बाद ऑब्जेक्ट, तो I talked to the DM of Purnia. इस संदर्भ में तो वहां जोड़ देंगे क्योंकि रेस्ट है, इसके बाद देंगे रेस्ट को, तो रिगार्डिंग it या कंसर्निंग it या रिलेटेड टू it, तो I talked to the DM of Purnia regarding it. आप कब भाई, तो यस्टरडे, कल। तो इस तरीके से ये वाक्य हो गया कि कल पूर्णिया के डीएम से इस संदर्भ में मेरी बात हुई थी। अब मान लो एक एग्जाम्पल आएगा कि इस संबंध में कल, इस संबंध में कल मेरी बात, बातें हुई थी, आ, बोलेंगे कि बिहार के कैबिनेट सेक्रेटरी से, मान लो बिहार के, के कैबिनेट सेक्रेटरी से इस संबंध में कल मेरी बात हुई थी, तब क्या हो जाएगा, I talked to the cabinet secretary of Bihar regarding it yesterday, ठीक है ना, यानी कल। अच्छा एक वाक्य और अगर अपने से मैं बोलूं तो तुम लोग बनाओ कि इस संदर्भ, इस संदर्भ में कल मेरी बात हुई थी भारत के प्रधानमंत्री से, इस संदर्भ में कल मेरी बात हुई थी भारत के प्रधानमंत्री से, तो क्या हो जाएगा, I talked to the prime minister of India regarding it yesterday. तो इस तरीके से so many sentences dear student, imagine yourself and just try to speak in English, just Just imagine the Hindi sentences, don't write down, only just imagine and just start speaking in English, or this is the right way, uh, in the process of learning English. So dear student, you each and every student must follow the rules and regulations or the concept or the notion whatever I am delivering through this very YouTube channel, that is Oxford Union English. Okay, so now see the next sentence. <coughs> अब यहाँ पर देखो बच्चे सेवन नंबर है, पिछले वर्ष हम लोग बिहार के मुख्यमंत्री से मिले थे। तो अब देखो इस वाक्य में सब्जेक्ट कौन है, हम लोग, ठीक है ना, और वर्ब कौन है, मिले थे। तो सबसे पहले सब्जेक्ट और वर्ब, सबसे पहले सब्जेक्ट और वर्ब। तो हम लोग, हम लोग का अंग्रेजी क्या होता है जी, वी, और मिलना का क्या होता है, मीट, और इसका we to क्या होगा, मेट। तो we met, ठीक है। तो पता चला कि यहाँ देखो हम लोग, ये बच्चा खत्म हो गया, और मिले थे ये खत्म हो गया, और किससे मिले थे, तो बिहार के मुख्यमंत्री से, ये ऑब्जेक्ट है। तो we met the chief minister, the CM of Bihar, the chief minister of Bihar. अब उसके बाद ये, ये भी खत्म हो गया, बचा क्या जी पिछले वर्ष, ये क्या है, रेस्ट है, और रेस्ट जो है तो रेस्ट को रेस्ट में रखेंगे लास्ट ईयर। तो इसी तरह से तो राइट क्या हो गया कि we met the chief minister of Bihar last year. Dear student, always remember one thing again and again, I am emphatically stating to you, that is what कि पिछले वाले वीडियो में जब मैं शुरुआत वाले वीडियो में जितना subject, verb, object, direct object, indirect object, modified object, subjective complement, objective complement, rest, ये क्या होता है, कैसे हम जानेंगे हिंदी सेंटेंस में कि कौन रेस्ट है, कौन मॉडिफाइड, कौन डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, कौन इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, कौन सब्जेक्टिव कंप्लीमेंट, कौन ऑब्जेक्टिव कंप्लीमेंट, इन चीज़ों को अगर तुम नहीं समझते हो तो बेहतर है कि अंग्रेजी पढ़ना छोड़ दो। Until and unless you have good command over this very items की which part of the sentence is subject, which part of the sentence is subjective complement, objective complement, direct object, indirect object, modified object, rest, तो you cannot just imagine, uh, you cannot just imagine that your translation would be right. And if you have good command over these very items, maybe longer sentences, कितना लंबा यहाँ से एक किलोमीटर लंबा सेंटेंसेस हो जाए हिंदी में, आप ही उसका ट्रांसलेशन बना सकते हो। कब? जब इन आइटम्स पर आपको पकड़ हो जाए, subject, verb, object, complement, direct object, indirect object, ये सब क्या है, ये सारे वीडियो में मैं बता चुका हूँ पिछले वीडियो में। इसीलिए each and every student, I request you, I guide you, I suggest you that you must first watch those all the videos in order to gaining the highest highest level of success related to English language and literature. Now see the next sentence कि पिछले वर्ष मैं एक हजार स्टूडेंट को अंग्रेजी पढ़ाया था। तो अब यहाँ पर गौर से देखना बच्चों, पिछले वर्ष मैं, सबसे पहले देखो, मैं एक हजार स्टूडेंट को अंग्रेजी पढ़ाया था। तो इसमें देखो दो ऑब्जेक्ट आ गया, एक तो ये आ गया कि एक हजार स्टूडेंट को और फिर अंग्रेजी, और उसके बाद यहाँ पर मैं ये जो है बच्चे ये क्या है सब्जेक्ट, और यहाँ पर पढ़ाया था वर्ब। तो सबसे पहले सब्जेक्ट उसके बाद वर्ब, तो क्या हो जाएगा, आ, मैं पढ़ाया था तो आई टाउट, क्या पढ़ाया था तो इंग्लिश, तो अंग्रेजी ठीक है दे दिए, यानी ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट इसको पहले दे दिए, और एक हजार स्टूडेंट इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है इसको बाद में लिखे हैं। जिसका मतलब हुआ कि अगर डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को पहले रखते हैं, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को बाद में रखते हैं, तो इसके बीच में आपको प्रीपोजिशन टू देना होगा, इसीलिए दे दिया। तो राइट क्या होगा, I taught English to one thousand student, I taught English to one thousand student. अब कब भाई, तो पिछले वर्ष, लास्ट ईयर, ये रेस्ट है, रेस्ट को रख दो वहां पर। तो इस तरीके से फाइनल क्या होगा कि I taught English to one thousand students last year.
तो इस तरीके से ये हो गया, ये आठवां सेंटेंस हो गया। और नौवां सेंटेंस देखो जी बच्चे कि तुम्हारी मम्मी कल मेरी बड़ी बहन से मिलने आई थी। तो गौर से देखना, इसमें भी मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट आ गया, तो मतलब हुआ कि ये वाला फार्मूला इस पर अप्लाई होगा, ना कि ये वाला फार्मूला अप्लाई होगा। आज का वीडियो सारे बच्चे हैं ना कायदे से पहले लिखना, ठीक है ना, लिख करके उसके बाद पहले दिमाग लगाना कि सर क्या बताने जा रहे हैं, और जितनी बातों को बता रहा हूँ बच्चे एकदम बिल्कुल तुम्हारे दिलो दिमाग में पत्थर के लकीर की तरह उतर जानी चाहिए। Then I I can give you guarantee that कि related to English language and literature, may be grammar section, may be spoken section, may be literature section, anything, until unless you have good command over these very items you can't understand the higher level things. So dear student, I request you just to write down all the things and again and again revise each. Then after revising, just to imagine that this types of sentences, just whatever sentences here are provided, so like these sentences you must imagine yourself, 100 sentences imagine and just start translating those Hindi sentences into English. In the process of this you will learn all the thing, there will be no tension at all. Now see the next sentence कि तुम्हारी मम्मी, अब यहाँ पर देखो तुम्हारी मम्मी कल मेरी बड़ी बहन से, अब देखो यहाँ मेरी बड़ी बहन से तुम्हारी मम्मी मिलने आई थी, तो सबसे पहले आई थी, उसके बाद मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट मिलने, तो कौन मिलने आई थी? तुम्हारी मम्मी, तो your mother आई थी, तो केम मिलने के लिए, तो मतलब मॉडिफाइड ऑब्जेक्ट है, तो टू मीट, किससे? तो मेरी बड़ी बहन से, तो माई एल्डर सिस्टर। अब कब? तो यस्ट कल, तो यस्टरडे, तो हो गया कि कौन बड़ी बात है इसमें कि your mother came to meet my elder sister, यानी योर आपकी मम्मी आई थी तो your mother केम, ठीक है, और मिलने के लिए तो टू मीट, तो your mother came to meet किससे? तो मेरी बड़ी बहन से, तो माई एल्डर सिस्टर। कब? तो कल, तो लास्ट ईयर, तो your mother came to meet my elder sister, हाँ, ला, लास्ट ईयर, पिछले वर्ष। तो इस तरीके से बच्चे देखो ये भी सेंटेंस खत्म हो गया। मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम सारे बच्चे इसको कायदे से समझ गए होंगे। अब एक चीज़ यहाँ पर देखोगे बच्चे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है आज का, अभी तक जितना वीडियो बना है इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है इसको समझना। देखो बच्चे पास्ट इंडिफिनिट में एक स्ट्रक्चर और होता है जो कि अक्सर 90% लोग इन बातों से बिल्कुल आजिज है, यानी नहीं जानता है, बिल्कुल इस तर, इस, इन बातों से वो बिल्कुल मुबर्रा है, यानी नहीं जानता है इन बातों को। जैसे देखो एक सेंटेंस है कि वो गरीबों की मदद किया करता था, मतलब याद रखना बच्चे कि जब ऐसा सेंस आए जैसे प्रेजेंट इंडिफिनिट जब मैं पढ़ा रहा था तो वहाँ हैबिचुअल एक बताए थे कि ये most of the time present indefinite tense is used for habitual action, okay ना। तो इसी तरीके से पास्ट इंडिफिनिट में भी कुछ सेंटेंस ऐसे होंगे जो आपको लगेगा कि ये हैबिचुअल एक्शन से रिलेटेड है, यानी हैबिचुअल एक्शन मतलब उनकी आदतन क्रिया, इनकी उनकी किसी इंसान की फितरत को हम बता रहे हैं, ठीक है ना। तो पास्ट इंडिफिनिट में कुछ ऐसे सेंटेंस होंगे जिस सेंटेंस को गौर करने पर आप इस नतीजे पर पहुंचेंगे ये हैबिचुअल एक्शन की तरह की ओर इंडिकेट कर रहा है, बता रहा है। तो ऐसी स्थिति में बच्चे तो एक स्ट्रक्चर है वो फॉलो करेंगे, ना कि इसको फॉलो करेंगे। तो वो स्ट्रक्चर क्या होगा, subject plus used to, subject plus used to और उसके बाद we one का प्रयोग दे देंगे इस टेंस में। याद रखना क्यों we to नहीं देंगे, क्यों यहाँ यूज्ड टू we to अपने अंदर में समाहित किया हुआ है। तो सब्जेक्ट देंगे, यूज्ड टू देंगे और उसके बाद वर्ब देंगे, या वो भी वर्ब क्या, we one.
और उसके बाद ऑब्जेक्ट रेस्ट अगर है तो दे, दे करके सेंटेंस को एंड करेंगे। तो गौर से समझना। जैसे देखो एक वाक्य, वो गरीबों की मदद किया करता था, मतलब ये है कि जब वो जिंदा थे तो उनकी फितरत थी, उनकी आदत थी कि गरीबों को वो मदद करते थे। तो आप देखो बच्चे, ये सेंटेंस को देखने के बाद ये पता चलता है कि वो गरीबों की मदद किया करता था, या वो गरीबों की मदद करता था, या वो गरीबों की मदद करते थे। तो एक तो आ गया ते थे, तो 100% मतलब ते थे, यहाँ पर देख लो ते थे, ता था, ते थी, तो ये पास्ट इंडिफिनिट है। लेकिन ये इस, इस बात को जानने के बाद कि ये पास्ट इंडिफिनिट है, फिर दिमाग में ये आता है कि वो गरीबों की मदद क्या करते थे, मतलब उनकी फितरत थी कि वो जो भी गरीब को देखता था तो वो मदद करते थे। तो ऐसे अगर हैबिचुअल एक्शन रहे तो उसके लिए बच्चे ये, ये दोनों में से किसी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हालांकि ये भी पास्ट इंडिफिनिट टेंस ही है, तो वहां पर यूज्ड टू का इस्तेमाल करेंगे, उसके यानी सब्जेक्ट पर यूज्ड टू, उसके बाद वी वन देकर ऑब्जेक्ट रेस्ट देकर सेंटेंस को खत्म करेंगे। जैसे एग्जांपल देखो बच्चे कि वह गरीबों की मदद किया करता था, तो सबसे पहले वह ये सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट दे दिए, सब्जेक्ट दे दिए, उसके बाद क्या है कि यूज्ड टू का इस्तेमाल करेंगे, तो ही यूज्ड टू, ठीक है ना। अब उसके बाद देखो वर्ब दे, इस सेंटेंस में मतलब क्या कहते हैं कि मदद करना, ये जो है मदद करना, यानी मदद क्या करते थे, यानी मदद करना, यहां से यहां तक क्या मदद करना, उसके बाद वर्ब को दे देंगे, तो वर्ब यानी हैबिचुअल एक्शन को बताने के लिए यूज्ड टू का इस्तेमाल हुआ। उसके बाद उस वाक्य में वर्ब कौन है, तो वो वर्ब को रखेंगे, वो वर्ब को याद रखना कि we one में रखेंगे, तो मदद करना, और मदद करना का अंग्रेजी क्या हो गया, हेल्प, तो ही यूज्ड टू, और उसके बाद जो वर्ब है उसको बैठाओ we one में, तो ही यूज्ड टू हेल्प, और उसके बाद जो ऑब्जेक्ट है सेंटेंस में ऑब्जेक्ट बैठाओ, तो ऑब्जेक्ट कौन है, गरीब, तो he used to help the poor, याद रखना बच्चे, he used to help the poor, ठीक है। जैसे बोलेंगे मेरे दादा गरीब बच्चों को मुफ्त में पढ़ाते थे, तो my grandfather used to teach the poor children free of cost, ठीक है ना। तो इसी तरीके से so many sentences you can imagine and translate, uh, into English, और by applying this very formula, otherwise the sentence would be wrong. यानी पास्ट एक्शन हो और हैबिचुअल एक्शन हो, पास्ट का को, कोई भी फॉर्म हो, हैबिचुअल एक्शन हो, उसके लिए यही वाला यही वाला फॉर्मूला को अप्लाई करेंगे, इस वाला स्ट्रक्चर को। अच्छा, एक बात जो इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चे, यानी इस चीज को दिखाने के लिए ये बहुत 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 ही इंपॉर्टेंट है, दिमाग में रखना, शायद तुमको इससे पहले कोई नहीं भी नहीं बताया होगा, और ये वीडियो जो भी डिलीवर होगा, जो हजरात जो अंग्रेजी पढ़ाने वाले हैं या जो भी टीचर हैं, तो वो देखेंगे तो उनको चिंता होगी कि अरे ये भी होता है, बिल्कुल यही ही होता है, ठीक है। आप एक अंग्रेजी का एक किताब है, बहुत अच्छी किताब है, माइकल स्वान की ग्रामर पर हो या फिर यूनिवर्सिटी इंग्लिश ग्रामर पर हो या ए एस हॉर्नबी का a pattern to guide of new structure of modern English, इनको पढ़ो, ए एस हॉर्नबी यानी फॉरेन राइटर जितना है, तो फॉरेन राइटर मतलब माइकल स्वान जैसा आदमी भी वो कह रहे हैं कि ये वाला चीज़ है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैं फॉरेन राइटर की ग्रामर को पढ़ करके मैं इस नतीजा पर पहुंचा, मैं इन चीज़ों को बता रहा हूँ, आप सिर्फ जान लो, उतना टाइम नहीं है आप लोगों को फॉरेन राइटर की हिंदी मीडियम की ग्रामर को पढ़ने का तो वक्त नहीं मिलता है, तो फॉरेन राइटर की ग्रामर को तो यहाँ 90% टीचर को समझ में नहीं आता है, तो बच्चा कहाँ से उस चीज़ को समझेंगे। लेकिन dear student, try to understand whatever I am just going to teach you, okay, right now, and just preserve it, और just by remembering, just by understanding, just by By making the good concept in your brain, try to teach other student also, try to teach other student, try to tell other student so that they could know. उन लोगों की भी बताओ जिन लोगों को पता नहीं है, चर्चा करो, ठीक है ना, और बताओ लोगों को। वो क्या है बच्चे कि जैसे हमने कहा कि वो गरीबों की मदद क्या करता था, तो he used to help the poor, यानी इस स्ट्रक्चर के बदले में हम एक और स्ट्रक्चर का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी इसको नहीं करके ये वाला स्ट्रक्चर को अप्लाई कर देंगे बच्चे, एकदम सिंपल, सिर्फ सब्जेक्ट देंगे, वुड और दे देंगे, वुड वुड, ठीक है, और उसके बाद we one का प्रयोग कर देंगे। बिल्कुल मतलब जो इस सेंटेंस का मतलब हुआ वही इसका भी मतलब होगा। कहने का गर्ज ये हुआ बच्चे, जैसे यहाँ पर देखो कि वो गरीबों की मदद क्या करता था, ये फार्मूला अप्लाई करें कि ही, यहाँ पर गौर से देखना, वो गरीबों की मदद क्या करता था, ये वाला फार्मूला को अप्लाई किया, यानी he used to help the poor. मतलब हुआ इस सेंटेंस को हम, यानी he used to help the poor को हम सिर्फ इतना बोलेंगे, बात हो, वही बात हो जाएगी कि he would help the poor, he would help the poor. कहने का मतलब है कि पास्ट का हैबिचुअल एक्शन को बताने के लिए चाहे तो आप ये वाला फार्मूला को अप्लाई करो, यानी ये वाला स्ट्रक्चर को अप्लाई करो, या ये वाला स्ट्रक्चर को अप्लाई करो। वह गरीबों की मदद किया करता था तो he used to help the poor, या simply he would help the poor, he would help the poor, ठीक है ना बच्चे। अब बोलेंगे मेरे पापा गरीबों की मदद क्या करते थे, तो my father used to help the poor, या my father would help the poor. Clear ना बच्चे? तो इसको याद रखना, this is very very important. और इसी तरीके से बच्चे अब यहाँ पर देखो कि वह गरीब छात्रों को मुफ्त में पढ़ाया करते थे। कोई एक सेंटेंस है कि वह कोई इंसान मर चुके हैं, लेकिन पास्ट में वो तो मर चुके हैं, उसके बाद ही तो बोलेंगे ये वह, वो गरीबों, या फिर नहीं मर चुके हैं, या फिर वो इस शहर को छोड़कर कहीं चले गए हैं, यानी किसी बंदा के पास्ट के हैबिचुअल एक्शन को बताने के लिए ये, ये या दोनों में से किसी एक का इस्तेमाल करेंगे। जैसे और एक एग्जाम्पल है कि वह गरीब छात्रों को मुफ्त में पढ़ाया करते थे, वह गरीब छात्रों को मुफ्त में पढ़ाया करते थे, तो बोलो क्या होगा बच्चे कि he used to teach the poor children free of cost, he used to teach the students यानी the poor students free of cost, he used to teach the poor student free of cost, या he would teach the poor student free of cost. तो इसी तरह से मैं बना दिया हूं इसको, यहां पर गौर से देखना तुम लोग सारे बच्चे कि वह गरीब छात्रों को मुफ्त में पढ़ाया करता था, तो he used to teach the poor students free of cost. या इस सेंटेंस को कैसे हम बोल सकते हैं जी कि he would teach the poor students free of cost. जो बात को मैं बोला वही बात यहां पर है। अब देखो बच्चे, इसको सारे बच्चे मैं उम्मीद करता हूं कि एकदम कायदे से समझ गए हो, और इसको बार बार तीन चार बार इस वीडियो को देख लो, नोट्स बना लो, और इसको इससे ज्यादा कुछ भी पढ़ने की जरूरत तुमको नहीं है। This will be more than enough. तो इसी तरीके से बच्चे आप एपीजे अब्दुल कलाम का बायोग्राफर लोग हैं, यानी उनकी, उनके मरने के बाद लोगों ने उनकी जिंदगी क्या क्या थे, यानी जब कोई राइटर अपनी जिंदगी, कोई बंदा अपनी जिंदगी के बारे में कोई कहानी लिखती है, अपनी जिंदगी की कहानी लिखता है, तो ऐसे बंद, ऐसी किताब को बोलते हैं बच्चे ऑटोबायोग्राफी, यानी आत्मकथा। ऑटोबायो, जब खुद मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में कोई किताब लिखूँगा तो वो हो गया ऑटोबायोग्राफी। लेकिन मेरे बारे में कोई बंदा मेरी ज़िंदगी की पूरी दास्तान को, कहानी को कोई बंदा लिखेगा, उसको बोलते हैं बायोग्राफी। तो एपीजे अब्दुल कलाम का बहुत सारे बायोग्राफर हैं, यानी जब बायोग्राफर हैं तो उन बायोग्राफर की किताब पढ़ोगे तो वहाँ पर मैं एक किताब को पढ़ रहा था तो वहाँ पर एक सेंटेंस था, एपीजे अब्दुल कलाम की ज़िंदगी पर कोई बंदा एक किताब लिखा था जिसको कहते हैं क्या जी, बायोग्राफी। तो उसके बायोग्राफी में एक सेंटेंस था, एकदम बिल्कुल यही वाला फार्मूला को अप्लाई किया हुआ, ये वाला फार्मूला, ये वाला फार्मूला को अप्लाई किया है, और एक सेंटेंस, आप इसका हिंदी मतलब तुम लोग अपने से निकालो, देखें, देखो सेंटेंस क्या है बच्चों कि एपीजे अब्दुल कलाम, देख रहे हो सारे बच्चे कि APJ Abdul Kalam used to deliver simple but informative speeches to encourage the young generation of India on several occasions. बिल्कुल यही फार्मूला पर है, याद रखना, ये इसी स्ट्रक्चर को फॉलो करके यह सेंटेंस लिखा है। तो बच्चे याद रखना इन सारी चीज़ों को, बहुत हाई लेवल की चीज़ मैं बता रहा हूँ, और बहुत ही हाई लेवल तो मारो गोली, बहुत ही important. If you have understood this thing well you are great, if you haven't then you are not great. तो बार बार इसको देखोगे और समझ जाओगे। तो देखो क्या है जी, एपीजे अब्दुल कलाम ये सब्जेक्ट आ गया, उसके बाद देखो यूज्ड टू का इस्तेमाल कर दिया है, यूज्ड टू और deliver simple but informative speeches. मतलब क्या हुआ जी, एपीजे अब्दुल कलाम जब जिंदा थे तो वो used to deliver simple but informative speeches, साधारण लेकिन नॉलेज से भरा हुआ स्पीच, एकदम बिल्कुल यानी इंफॉर्मेटिव, इंफॉर्मेशन से भरा हुआ स्पीच दिया करते थे। यानी APJ Abdul Kalam used to deliver simple but informative speeches, यानी सिंपल साधारण भाषण होता था, एकदम बिल्कुल सिंपल सब वर्ड का इस्तेमाल करते थे, लेकिन वो जो बात कहते थे वो बात में इतनी दम थी। जैसे एग्जाम्पल, एग्जाम्पल उनका एक ये है कि small aim, small aim is a great crime, यानी इंसान का छोटा ख्वाब ये सबसे बड़ा जुर्म है। यानी ख्वाब तुम्हारा एकदम हाई फाई होनी चाहिए, एकदम ख्वाब तुम्हारा महान ग्रेट होना चाहिए, एकदम बड़ा ख्वाब होना चाहिए। तो इसीलिए उन्होंने कहा कि small aim is a great crime. तो ये भाषण जब देते थे, यानी भाषण जब देते थे simple but but informative speeches, लेकिन एकदम ज्ञान वाली बातों से भरा भरा होता था। तो गौर से समझना कि APJ Abdul Kalam used to deliver simple, यानी सिंपल भाषण दिया करते थे, लेकिन वो भाषण बट इंफॉर्मेटिव स्पीचेज, लेकिन एकदम ज्ञान से भरा भरा हुआ, यानी इंफॉर्मेशन से भरी परी उनकी भाषण हुआ करती थी। और क्यों देते थे वो, क्यों ये भाषण देते थे, क्या क्या मकसद था उनका भाषण देने का? तो टू इनकरेज, हिम्मत अफजाई, हिम्मत बढ़ाने के लिए, यानी हिम्मत अफजाई करने के लिए, प्रोत्साहित करने के लिए। किसको जी? तो देखो यंग जनरेशन, आने वाली भारत के नए नौजवान नस्लों के लिए, ठीक है ना, नौजवान नस्लों के लिए। कहाँ का? तो ऑफ इंडिया, भारत के नौजवान नस्लों को, ठीक है। और क्या कहते हैं, ऑन सेवरल ओकेजन, बहुत सारे मौका, जब जब भी उनको मौका मिलता था तो वो एकदम सिंपल लेकिन बहुत इंफॉर्मेटिव स्पीचेज को डिलीवर करते थे। क्यों? कि to encourage the coming young generation of India. उनका मानना था कि जब यंग जनरेशन जो होता है, जब वो अपने कंधे पे सब जिम्मेदारी को ले ले सारा एकदम, उनका मानना था कि मतलब क्या कहते हैं, भारत का पॉलिटिकल सिस्टम में भी नौजवान ज़्यादा से 90% नौजवान हो और बूढ़े लोगों को आराम करने के लिए आराम करने के लिए कह रहा था, ठीक है ना। यानी नौजवान, नौजवान के अंदर में ये सलाहियत और ये पोटेंशियलिटी होती है कि they can, they can transform the nation in a beautiful direction. So ये उनका मानना था। तो इस तरीके से बच्चे each and every student, once again I would like to suggest you that कि just keep on watching this very video again and again, just write down all the things, try to make revision, try to try to try to do more and more practices and revise these all the things, because it is my notion that, or it is my assumption that कि only revision provides you perfection. Thank you very much dear student, keep on watching the video and enjoy your life in right direction beautifully. Thank you.